एलो श्टूडेंट्स आम सादना कुमारी फ्रम महात्मागादी सिक्षन संस्थान दरभंगा वार्ग चतूर्थ विशय संस्क्रेट बच्छों मैंने अब तक आपके जो है पार्ट एक से तीन तक के सभी पार्ट को करवा दिया, कम्प्लीट करवा दिया है चतूर्थ पार्ट जो है आपका जिसका सिर्शा की चतूरह सस्का है इसका भी क्विश्चन नमर जो एक, दो, तीन, चार है, पांच तक की क्विश्चन नमर को मैंने करवा दिया है आज मैं आपका question नमर जो छो है जिसमें कि है निम्डिकी तबाक्यों का संस्कृत में अनवाद कीजिए इसमें कुछ हिंदी में जुगा की लिखे हैं जिसका कि संस्कृत में अनवाद करना है आएए मैं आज आपको उसका अनवाद करके बताती हूँ मैं आपके पहले जो मैंने आपको सब्दार्थ करवा दी हूँ सब्दार्थ को मैं अर्थ के साथ आपको पढ़ा कर पहले की वीडियो में बता चुकी हूँ इसके बाद मैंने आपको बारी बारी से सभी questions के answer भी करके बता दिये हैं आईए आज आपका जो question number 6 है वो है निमले के द्वाक्यों का संस्क्रित में अनुवाद कीजिए जिसमें की 5 हिंदी के वाक्य हैं जिसको की संस्क्रित में उसका अनुवाद करना है पच्छो मैं आपके कारी को बाड़ी बाड़ी से इसलिए बताती हूं ताकि आप भी समझ कर उसकारी को करें एब हम जब आपका जो टेस्ट लिया जाएगा जब एक्जाम सूंगे तो इसमें आपको किसे परकार की कटनाई नहीं होगी तो आईए आज हम करते हैं question number 6 जिसमें है कि द्वाक्यों का संस्क्रित में अनुवाद कीजिए इसका पहला वाक्य है किसी जंगल में एक सेर रहता था किसी जंगल में एक सेर रहता था जिसका हिंदी का अनुवाद होगा कि एकस्मिन बने एका सिंगा वावसत एक जंगल में एक सेर रहता था खो में है सेर प्रति दिन बहुत से पस्वों को मारता था सेर प्रति दिन बहुत से पस्वों को मारता था तो इसका संस्कृत में बनेगा सिंगह प्रति दिन अनेकान म्रिगान ओमारयत सिंग प्रति दिन क्या करता था? बहुत से पस्वों को मारता था तो सिंहा पड़ती दिना अनिकान, मिलिकान, ओमार्याद, गोमे है, सीर खर्गोस पर बहुत नाराज हुआ, तो गोमे इसका वनवाद बनेगा, सिंहा ससकस्यू पड़ी, अति कुरोधिता ओभवत, सिंहा ससकस्यू पड़ी, अति कुरोधिता ओभवत, सिंहा खर्गोस के उपर बहुत नाराज हुआ, अब है इसका गोमे, गोमे है, सीर खर्गोस के साथ कुए पर गया, सिंहा शसकेन सह कूपम गता हा, कुए पर गया, गोमे है इसका वाक्य, सेर ने कुए में अपनी परचाही देखी और उसमें कूदगर मर गया, इसका संस्कृत में अनुराद होगा इस प्रकार से जो च्छटा जो कृस्च्चन नमार चौँ है इसके हिंदी जो वाकिया है उसके मैंने संस्कृत में अनुवाद करके आपको बता दिये हैं इस प्रकार से मैंने आपका जो प्रस्न संख्या छोग है जिसमें की हिंदी वाकिया संस्कृत में अनुवाद करना है वो मैंने आपको बता दिये है आगे के कारी कुलेकर मैं पुनाव प्वस्तित होंगी तब तक के धन्यवाद